Hello friends and welcome to healingdestinationforall और मेरा नाम सोनी है। गुजरा हुआ समय कभी लौट कर नहीं आता है। समय हाथ में पड़ी रेत की तरह होता है जो बस फिसल ही जाता है। जी हाँ फ्रेंड्स, आज मैं आप सबसे बात करने आई हूँ समय मीन्स घड़ी पर। क्या आपको पता है Vastu Shastra में भी घड़ी को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया गया है? घड़ी का सही तरीके से उपयोग हमारे जीवन में बहुत सारी सुख, शांति और समृद्धि लेकर आ सकता है। आइए जानते हैं कैसे। घड़ी की सुइयां जो टिक टिक करके सिर्फ हमें समय ही नहीं बताती है, ये बेसिकली एनर्जी को भी बहुत ज़्यादा इन्हांस करती है। सो, अगर हम इसे सही दिशा में लगाएंगे तो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी बढ़ेगी। चलिए जानते हैं कि आखिर ये बेस्ट डायरेक्शन कौन सी है। सबसे पहले नॉर्थ ईस्ट, ये किसी भी घड़ी को लगाने के लिए दी बेस्ट डायरेक्शन होती है। नॉर्थ ईस्ट रिप्रेजेंट करता है वाटर मीन्स पानी को, इसलिए यहाँ पर हमेशा वाइट, ब्लैक या फिर ब्लू कलर की ही घड़ी को लगाना चाहिए। इस डायरेक्शन में घड़ी लगाने से आपके जीवन में ओवरऑल सक्सेस आएगी, मीन्स धन और वैभव की प्राप्ति होगी। सेकेंड बेस्ट डायरेक्शन होती है नॉर्थ। इस डायरेक्शन में घड़ी घड़ी लगाने से करियर और Money में इंक्रीमेंट होता है, मीन्स रुका हुआ पैसा मिल जाएगा और आपको करियर में आपके प्रमोशन और ग्रोथ भी आपको मिलेगी। थर्ड डायरेक्शन होती है ईस्ट। इस डायरेक्शन में घड़ी लगाने से सोशल सिंबल और रिलेशनशिप इन्हांस होता है, मीन्स घर के मुखिया का मान सम्मान बढ़ेगा और परिवार के सदस्यों में आपसी विश्वास बढ़ता है। इस डायरेक्शन में आप किसी भी वुडन बेस की घड़ी लगा सकते हैं। इसके बाद जो फोर्थ डायरेक्शन मानी जाती है वो होती है वेस्ट डायरेक्शन। इस डायरेक्शन में घड़ी लगाने से काफ़ी गुड लक आती है, इसलिए यहाँ पे हमेशा हमें मेटेलिक कलर की ही घड़ी को लगाना चाहिए। साउथ वॉल, जितना ज़्यादा हो सके इस डायरेक्शन में घड़ी कभी मत लगाइए, क्योंकि ये डायरेक्शन यम की डायरेक्शन होती है, इसलिए इस डायरेक्शन को Vastu Shastra के अकॉर्डिंग बहुत ही बैड डायरेक्शन मीन्स अशुभ दिशा मानी जाती है। इसके सिवा कुछ और इम्पॉर्टेंट टिप्स ध्यान रखें कि घड़ी पर कभी भी धूल मिट्टी जमा ना हो पाए। सेकंड, बंद घड़ी नेगेटिव एनर्जी को उत्पन्न करती है, इसलिए किसी भी प्रकार की बंद घड़ी अगर घर में है तो या तो इसे तुरंत ठीक करा दीजिए या फिर इसे डिस्कार्ड कर दीजिए, क्योंकि ये भी बहुत सारे अशुभ समाचार को लेकर आती है। थर्ड, घड़ी को कभी भी अपने बेड के जस्ट ऊपर जहां पर आप सर रखकर सोते हैं वहां कभी नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि इससे स्ट्रेस उत्पन्न होता है और काफ़ी हेल्थ इश्यूज भी आते हैं। इसके सिवा बीम के ऊपर भी कभी घड़ी नहीं लगानी चाहिए और ना ही घड़ी को कभी भी बाथरूम और या फिर टॉयलेट के अंदर या फिर उस वॉल के ऊपर लगाना चाहिए, क्योंकि वहाँ से भी बहुत ज़्यादा नेगेटिव एनर्जी इन्हांस होती है।
सो फ्रेंड्स, अगर हम ये छोटे-छोटे उपायों का ध्यान रखते हैं घड़ी लगाते वक्त अपने घर में, सो हमारे जीवन में बहुत ज़्यादा सुख, शांति और समृद्धि आती है और हम एक बहुत अच्छा खुशहाल जीवन जी सकते हैं। I hope you like my video. Please don't forget to like and subscribe my channel for further new videos. Thank you.